स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने channel MGM career institute में। तो स्टूडेंट्स, आज हम MOLE CONCEPT को आगे फर्दर प्रोसीड करने वाले हैं, ठीक है। तो MOLE CONCEPT को आगे पढ़ने से पहले स्टूडेंट्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे डेली लाइव लेक्चर्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम MOLE CONCEPT को आगे बढ़ाते हैं। MOLE CONCEPT में आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है एवोगैड्रो हाइपोथेसिस। एवोगैड्रो हाइपोथेसिस, इसके हिसाब से एवोगैड्रो हाइपोथेसिस में एवोगैड्रो हाइपोथेसिस क्या बोलता है? एवोगैड्रो हाइपोथेसिस हमें अगर याद करना है स्टूडेंट्स तो सबसे पहले हम क्या याद करेंगे कि V proportional to N होता है। इसमें V proportional to N, यहाँ पे V क्या है वॉल्यूम और N क्या है, N हमें रिप्रेजेंट कर रहा है मोल्स को, लेकिन हम यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को इससे रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे? तो इसके हिसाब से, इस हाइपोथेसिस के हिसाब से क्या था कि सिमिलर सिचुएशंस पे, सिमिलर सिचुएशंस पे जो गैसेस हैं उनका इक्वल वॉल्यूम जो होता है वो इक्वल नंबर में, इक्वल वॉल्यूम जो होता है वो इक्वल नंबर में मॉलिक्यूल्स रखता है या उनके मोल्स क्या होते हैं, सेम होते हैं, ठीक है। सिमिलर सिचुएशंस में, अंडर सिमिलर सिचुएशंस में equal volume of each gases contain equal number of molecules. And यहाँ ब्रैकेट में साफ-साफ लिखा हुआ है कि नॉट एटम्स, हम एटम्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम ओनली किसके बारे में बात कर रहे हैं, मॉलिक्यूल्स के बारे में, ठीक है। हम एटम्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम ओनली किसके बारे में बात कर रहे हैं, मॉलिक्यूल्स के बारे में, एटम नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसका जो स्टेटमेंट है वो है ये है कि according to this under similar situations, similar situation से मतलब यहाँ पे प्रेशर एंड टेम्परेचर जो है कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। Similar situations equal volume of each gas, हर एक गैस का जो इक्वल वॉल्यूम है वो सेम नंबर में क्या रखेगा, मॉलिक्यूल्स रखेगा, ठीक है। तो कोई गैस है, गैस के लिए हम इक्वेशन लगाते हैं P V equals to N R T. यहाँ पे पी और टी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा। तो वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या आ जाएगा हमारा, एन के बराबर। मतलब अगर मैं वॉल्यूम बढ़ाऊंगा किसी गैस का तो उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी बढ़ेंगे और उसके मोल्स भी बढ़ेंगे। तो ये कहने के लिए मैं यहाँ पे ये बोल सकता हूँ कि अगर वॉल्यूम मेरा सेम है किसी गैस का, दिस इम्प्लाइज उसके मोल भी सेम होंगे, और अगर मोल सेम होंगे उसके, दिस इम्प्लाइज उसके मॉलिक्यूल भी सेम रहेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये है एवोगैड्रो हाइपोथेसिस। इसका एक एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखा है। एक रिएक्शन है H two and C L two जो कि हमें बना रहा है two H C L. H two H C L two react करके क्या बना रहे हैं, टू एच सी एल बना रहे हैं। तो सपोज यहाँ पे जो है वन वॉल्यूम है एच टू का और वन वॉल्यूम है किसका, सी एल टू का। तो जो एच सी एल बनेगा वो कितना बनेगा, टू वॉल्यूम बनेगा, ठीक है, टू वॉल्यूम बनेगा। अब यहाँ पे अगर मैं सपोज कि जो मॉलिक्यूल हैं एच टू के वो एन ले लूँ, ठीक है, मॉलिक्यूल जो है वो मैं एन ले लूँ तो सी एल टू के भी कितने रहेंगे, एन मॉलिक्यूल रहेंगे, और एच सी एल के मॉलिक्यूल कितने बनेंगे यहाँ पे, टू एन मॉलिक्यूल बनेंगे, क्योंकि जो गैस है V proportional to N है एक तो इसमें, और जो इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैस है वो कितना रखेगा, इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल रखेगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम, इसको किसने दिया, इसको दिया गै लुसाक ने, इसको गै लुसाक लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम, इसमें क्या है कि under similar condition of temperature and pressure volume of reacting gases as well as product bear a simple whole number ratio. मतलब कि सिमिलर कंडीशन, सिमिलर कंडीशन से मतलब टेम्परेचर और प्रेशर जो होना चाहिए कांस्टेंट होना चाहिए। इस सिमिलर कंडीशन पे जो रिएक्टिंग गैसेस होती हैं या फिर उनके जो प्रोडक्ट बनते हैं उन सब का जो रेशियो रहता है वो एक होल नंबर होता है, ठीक है। या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि जो गैसें हैं आपस में उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट या फिर उनके मोल के रेशियो में रिएक्ट करती हैं, ठीक है, ये भी बोल सकते हैं हम। तो इसका स्टेटमेंट ये है कि under similar condition of temperature and pressure volume of reacting gases as well as product bear a simple whole number ratio. जैसे कि एक एग्जांपल दे रखा है हमें H two C L two and two H C L, ठीक है। तो इसका जो वॉल्यूम का रेशियो होगा वो one, one raise to one raise to two होगा, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि one volume H two, one volume C L two से रिएक्ट करके टू वॉल्यूम एच सी एल बनाएगा। और वॉल्यूम की जगह पे हम मोल भी रख सकते हैं, तो वन मोल, वन मोल से रिएक्ट करके यहाँ पे कितने मोल बनाएगा, टू मोल बनाएगा। इसी तरीके से वॉल्यूम की जगह पे हम लीटर भी ले सकते हैं, तो वन लीटर, वन लीटर से क्रिएट करके टू लीटर बनाएगा। लेकिन हम स्टूडेंट्स ग्राम नहीं लिख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि ग्राम इसलिए नहीं लिख सकते हैं क्योंकि ग्राम में ये रिएक्ट नहीं करता, ये मोल्स में रिएक्ट करते हैं, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के रेशियो में ये रिएक्ट करते हैं, ठीक है। तो मोल्स में ये रिएक्ट नहीं करते, इसलिए हम ग्राम में इसको नहीं लिख सकते हैं, बाकी तीनों चीज़ों में लिख सकते हैं। एक और यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है हमें, एन टू जो है थ्री एच टू से रिएक्ट करके टू एन एच थ्री बना रहा है। तो ये जो है अपने, अ, क्या बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट या फिर इनको मोल्स भी बोलते हैं, मोल्स के रेशियो में रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो अगर सपोज हमें दे रखा है टेन लीटर नाइट्रोजन जो है थर्टी लीटर हाइड्रोजन से रिएक्ट कर रहा है, अगर ten litre hydrogen thirty litre hydrogen से रिएक्ट कर रहा है तो एन एच थ्री का कितना, अ, वॉल्यूम बनना चाहिए, कितना इसका लीटर आना चाहिए। तो सपोज यहाँ पे अगर ये वन वॉल्यूम है तो ये थ्री वॉल्यूम बनेगा, क्योंकि इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, थ्री है, तो ये कितना बनेगा, टू वॉल्यूम बनेगा। तो अगर टू वॉल्यूम ये बन रहा है तो इसके हिसाब से अगर जो एन टू है वो टेन लीटर है और एच टू जो है थर्टी लीटर है, तो ऑब्वियसली ये कितना बनेगा, ट्वेंटी लीटर बनेगा, ठीक है, ट्वेंटी लीटर। और ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो एन टू है वो टेन लीटर है और एच टू थर्टी लीटर है, तो जो एच टू है वो एन टू के हिसाब से रिएक्ट करेगा। तो एन टू का टेन लीटर एच टू के टेन लीटर से रिएक्ट कर गया, एच टू का टेन लीटर रिएक्ट कर गया, तो बचा कितना, ट्वेंटी लीटर, ठीक है। तो जो बचेगा वो कहाँ चला जाता है, इसमें। और ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये टेन लीटर है तो ये पहले ख़त्म हो जाता है, और जो चीज़ पहले ख़त्म हो जाती है वो पूरी की पूरी प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये टेन लीटर जो है पूरा का पूरा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन प्रोडक्ट वहाँ पे क्या है, एन एच थ्री है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं एन एच थ्री को, N H three plus N H three.
तो ये पूरा का पूरा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा तो कितना बनेगा ये? ट्वेंटी लीटर। इसलिए इसको यहाँ पे ट्वेंटी लीटर बोला हुआ है। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट हम आते हैं। फोर्थ हमारा जो टॉपिक है वो है relation between vapour density and molecular weight. Vapour density and molecular weight में क्या रिलेशन होता है? तो इसका एक फॉर्मूला लिखा हुआ है फर्स्ट पॉइंट में कि वेपर डेंसिटी जो होता है इक्वल्स टू होता है molecular weight divide by two. Molecular weight divide by two ये कैसे आता है हम बाद में समझेंगे, लेकिन अभी के लिए केवल फॉर्मूला है, ठीक है। नेक्स्ट है वेपर डेंसिटी। वेपर डेंसिटी होती क्या है? ये किसी भी गैस की डेंसिटी होती है एच टू के रेस्पेक्ट में। तो अगर हम वेपर डेंसिटी निकालें तो कैसे निकालेंगे कि density of gas divide by density of H two, जिसके भी रेस्पेक्ट में निकालते हैं उसकी डेंसिटी से उसको डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो वेपर डेंसिटी जो है वो जाएगा density of gas divide by density of H two और इसकी वैल्यू होती है पॉइंट जीरो एट नाइन। क्या होता है? पॉइंट जीरो एट नाइन। ये कैसे आती है उसको देखते हैं। एनटीपी हमारे पास कंडीशन होती है नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, उस पर प्रेशर जो होता है वन एटीएम होता है और टेम्परेचर जो होता है two seventy three point one five kelvin होता है। जब इतना होगा तो उस कंडीशन को हम बोल देंगे क्या? एनटीपी। तो डेंसिटी निकालने के लिए डेंसिटी का फॉर्मूला आता है pressure into molecular weight divide by R T, जहाँ पे पी क्या है प्रेशर, एम क्या है मॉलिकुलर वेट, are क्या है गैस कांस्टेंट, are क्या होता है गैस कांस्टेंट एंड टी क्या होता है टेम्परेचर। और टेम्परेचर को स्टूडेंट्स याद रखना कैलकुलेशंस में हमेशा किस में रखना होता है, केल्विन में। तो यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, डेंसिटी ऑफ एच टू निकालना है ना मुझे, तो density of H two pressure कितना दे रखा है one A T M, molecular weight H two का कितना होता है टू, और लीटर एटीएम मोल केल्विन में गैस कांस्टेंट की वैल्यू होती है point zero eight two one और temperature two seventy three point one five. जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे स्टूडेंट्स तो ये निकल के आता है point zero eight nine gram per litre, ठीक है। Third one, third one density का जो फॉर्मूला आता है, जनरल फॉर्मूला क्या होता है, mass upon volume, mass by volume, और मास बाय वॉल्यूम से ही इसकी यूनिट निकल के आएगी क्या, ग्राम पर लीटर। ओके स्टूडेंट्स, अब इस पे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। जैसे कि इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है if density of X element is point double zero eight nine gram per litre then calculate the molecular weight of X. अब मॉलिकुलर वेट निकालने के लिए पहले मुझे वेपर डेंसिटी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है density of X is point double zero eight nine gram per litre, तो मैं इस वाले फॉर्मूले का यूज़ करूँगा, density of gas upon point zero eight nine, इससे मुझे पास वेपर डेंसिटी आ जाएगी। क्यों? क्योंकि मुझे मॉलिकुलर वेट निकालना है। तो वेपर डेंसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा point double zero eight nine divide by point zero eight nine, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ नीचे आ जाएगा चार ज़ीरो और ऊपर आ जाएगा तीन ज़ीरो, ये कैंसिल हो गया, ये कितना बच जाएगा टेन की पावर माइनस वन, ठीक है, या फिर पॉइंट वन। और मॉलिकुलर वेट क्या होता है, molecular weight equals to two into vapour density, because अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि वेपर डेंसिटी का फॉर्मूला क्या था, molecular weight divide by two, तो टू इंटू वेपर डेंसिटी, तो two into point one that is point two Gram per mole. Molecular weight की यूनिट होती है ग्राम पर मोल। इस तरीके से एक्स का जो मॉलिकुलर वेट आएगा वो कितना आ जाएगा, point two gram per mole. Okay students, next question एक और दे रखा है हमें कि हमें कोई अननोन गैस है, उसकी डेंसिटी दे रखी है पॉइंट वन ग्राम पर लीटर और इसका वेपर डेंसिटी और मॉलिकुलर वेट निकालना है। तो वैसे ही करना है। वेपर डेंसिटी के लिए क्या करेंगे, अभी फॉर्मूला लगाया हमने, गैस की density point one upon point zero eight nine, point one upon point zero eight nine, ये तो वेपर डेंसिटी हो गई। और मॉलिकुलर वेट निकालने के लिए क्या करेंगे हम, टू इंटू वेपर डेंसिटी कर देंगे, ठीक है, two into vapour density, that two into point one upon point zero eight nine gram per mole, ये मॉलिकुलर वेट अपना कैलकुलेट होके आ जाएगा। नेक्स्ट जो है relative density, relative density for gases, gases के लिए लगा सकते हैं उसको ओनली, ठीक है। रिलेटिव डेंसिटी, अब देखो इसके नेम में ही लिखा हुआ है रिलेटिव, इसका मतलब ये किसी के रेस्पेक्ट में होगी। तो रिलेटिव डेंसिटी जो होती है ये किसी भी सब्सटेंस की डेंसिटी होती है सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर पे किसके, किसी और सब्सटेंस के रेस्पेक्ट में। जैसे कि अगर मैं कोई सब्सटेंस ले लूँ ए एंड बी और मैं पूछूँ कि relative density of A with respect to B, ये क्या होता है, रिलेटिव डेंसिटी होता है उन दोनों के सब्सटेंस के मॉलिकुलर वेट का रेशियो। क्या होता है, उन दोनों सब्सटेंस के मॉलिकुलर वेट का रेशियो। तो it is defined as a density of gas with respect to another gas at same temperature and pressure. Same temperature pressure पे किसी एक गैस के रेस्पेक्ट में दूसरे गैस की डेंसिटी को क्या बोलते हैं हम, रिलेटिव डेंसिटी। और ये किसके बराबर होता है, it is equal to the ratio of their molecular weight, ठीक है। तो इस ने, इस लाइन के हिसाब से मैं लिख सकता हूँ कि relative density of A with respect to B equals to molecular weight of A divide by molecular weight of B, ठीक है। तो रिलेटिव डेंसिटी अगर हमसे पूछे तो हम क्या करेंगे, उनके मॉलिकुलर वेट का रेशियो ले लेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रखा है हमसे कि calculate relative density of O three gas with respect to helium gas, मतलब हमसे पूछा है relative density of O three with respect to helium. तो मैं क्या करूँगा, molecular weight of O three divide by molecular weight of helium gas. O three का कितना होगा, ऑक्सीजन का होता है कितना एट और सॉरी सिक्सटीन, तो सिक्सटीन इंटू थ्री, और हीलियम का कितना होता है, हीलियम का होता है, हीलियम दो नंबर पे आता है तो इसका होता है फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन एंड फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो रिलेटिव डेंसिटी कितने हो जाएगी यहाँ पे, relative density of O three with respect to helium equals to twelve answer आ जाएगा इसका, ठीक है। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, अभी अभी आगे थोड़ा टफ होता जाएगा चैप्टर। नेक्स्ट है fifth number specific gravity. Specific gravity जो है हम किसके लिए लगाते हैं, सॉलिड एंड लिक्विड के लिए लगाते हैं। तो students specific gravity, specific gravity भी क्या है, रिलेटिव डेंसिटी का ही एक पार्ट है। अब अगर ये रिलेटिव डेंसिटी का एक पार्ट है तो ये भी किसी ना किसी के रेस्पेक्ट में होगा। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होता है किसी भी सब्सटेंस की डेंसिटी होती है किसके रेस्पेक्ट में, density of H two O at four degree Celsius के रेस्पेक्ट में। तो मैंने जो बोला अभी वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि it is a type of relative density. Relative density तो किसी के रेस्पेक्ट में होगी, which is defined as density of any substance with respect to density of H two O at four degree Celsius, ठीक है। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी अगर निकालें हम इसका फॉर्मूला तो क्या आ जाएगा स्पेसिफिक ग्रेविटी का फॉर्मूला कि density of any substance A divide by density of H two O at four degree Celsius ठीक है? तो डेंसिटी ऑफ़ सब्सटेंस तो किसमें होगा? डी इक्वल्स टू किसमें होगा? ग्राम पर लीटर में या ग्राम पर एमएल में। और density of H two at four degree Celsius होता है एक ग्राम पर एमएल तो ग्राम पर एमएल से ग्राम पर एमएल कट गया और यहाँ पे आ गया ओनली डेंसिटी इसका मतलब स्टूडेंट्स अगर आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है तो इसका मतलब वो डायरेक्ट किसी सब्सटेंस की डेंसिटी दे रखी है ओके अब देखो, यहाँ से ग्राम पर एमएल ग्राम पर एमएल तो कट गया। इसका मतलब जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो यूनिटलेस होती है। तो पॉइंट यही है यहाँ पे it is a unitless quantity ठीक है? और मैग्नीट्यूड जो होता है डेंसिटी का, वही किसका मैग्नीट्यूड होता है? स्पेसिफिक ग्रेविटी का। मतलब हमें स्पेसिफिक ग्रेविटी अगर फोर दे रखा है, इसका मतलब डेंसिटी कितना हो जाएगा उस सब्सटेंस का फोर ग्राम पर एमएल ठीक है? चलो नेक्स्ट है वेपर डेंसिटी इसको फिर से पढ़ते हैं। एक बार मैंने बोला था कि molecular vapour density equals to molecular weight divide by two कैसे आता है, वो यहाँ से अब समझ में आएगा आपको। ये किसके लिए होती है? ओनली गैसेस के लिए होती है। और ये भी रिलेटिव डेंसिटी का ही एक पार्ट है। अब ये भी रिलेटिव डेंसिटी का एक पार्ट है तो ये भी किसी के रेस्पेक्ट में होगी। तो ये किसके रेस्पेक्ट में होती है? ये किसी भी सब्सटेंस की या किसी भी सब्सटेंस नहीं, हम किसके लिए लेते हैं इसको? गैस के लिए। तो ये किसी भी गैस की डेंसिटी होती है with respect to density of hydrogen at same temperature and pressure. Temperature pressure same होना चाहिए तभी ये सब कुछ होता है, ठीक है। तो वेपर डेंसिटी अगर मैं किसी सब्सटेंस ए की निकालूं तो वो क्या हो जाएगा? उस सब्सटेंस की डेंसिटी डिवाइड बाय हाइड्रोजन की डेंसिटी। अब जब दो डेंसिटी का हम रेशियो लेते हैं तो वो रेशियो किसके बराबर होता है? एज ए रिलेटिव डेंसिटी के कॉन्सेप्ट से वो उसके मॉलिकुलर वेट के रेशियो के बराबर होता है। तो molecular weight of A divide by molecular weight of H two. अब ए का मॉलिकुलर वेट तो हमें पता नहीं है और molecular weight of H two होता है दो। तो यहाँ से जो फॉर्मूला आता है vapour density equals to vapour density equals to molecular weight divide by two, वो यहाँ से डिराइव होता है। तो यहाँ से इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि अगर किसी सब्सटेंस का मॉलिकुलर वेट निकालना है तो उस सब्सटेंस की वेपर डेंसिटी को दो से मल्टीप्लाई कर दो तो मॉलिकुलर वेट उस सब्सटेंस का निकल के आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, वो हम कर लेते हैं। Vapour density of gaseous mixture of A and B, A B के गैसियस मिक्सचर का जो वेपर डेंसिटी है वो थर्टी है, ठीक है। तो हमें कैलकुलेट करना है density of mixture at two A T M pressure and three hundred kelvin temperature, ठीक है। वेपर डेंसिटी दे रखा है हमें किसी मिक्सचर का, वेपर डेंसिटी दे रखा है कितना, थर्टी दे रखा है। तो उस मिक्सचर का मॉलिकुलर वेट मैं निकाल सकता हूँ। मॉलिकुलर वेट इक्वल्स टू कितना आता है, two into vapour density, two into thirty equals to sixty, ठीक है। और हमसे पूछा है कि two A T M pressure and three hundred kelvin temperature पे जो डेंसिटी होगा मिक्सचर का वो कितना होगा। तो डेंसिटी ऑफ मिक्सचर अभी हमने एक फॉर्मूला लिखा था, P into molecular weight of mixture divide by R T, ये लगा सकते हैं। तो P कितना है यहाँ पे, टू, मॉलिकुलर वेट निकल के आया sixty, divide by R T, litre A T M mole kelvin में point zero eight two one ये होता है। एंड टेम्परेचर टेम्परेचर कितना दे रखा है यहाँ पे? थ्री हंड्रेड केल्विन, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा टू इंटू सिक्सटी और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है ट्वेंटी फोर, लगभग ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये हो गया सिक्स, इसको मैं सिक्सटी को सिक्स इंटू टेन लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ सिक्स इंटू टेन, ठीक है। क्या लिख दूँ मैं इसको? सिक्स इंटू टेन, तो ये कट जाएगा इससे सिक्स, फोर बार टू, चार बार कटेगा और ये इससे दो बार कटेगा, टू टू जो फोर, एंड ये इससे फाइव बार कटेगा। तो डेंसिटी ऑफ मिक्सचर कितना आ जाएगा यहाँ पे? फाइव ग्राम पर एम एल लगभग, ठीक है, क्योंकि मैंने लगभग वैल्यू लिखी है यहाँ पे point zero eight two one into three hundred की, ठीक है। तो ये लगभग कितना आ जाएगा? फोर ग्राम पर एम एल। तो डेंसिटी ऑफ मिक्सचर इस तरीके से कैलकुलेट हो जाएगा और ये इसका आंसर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope students आपको आज डेंसिटी के सारे टर्म्स समझ में आ गए होंगे। इसके आगे का जो चैप्टर है हम अगले वीडियो में प्रोसीड करेंगे। Okay students, thank you.